ओडिशा के नयागढ़ में स्थित पद्मावती नदी के पास हाल ही में लोगों को कुछ ऐसी चीज़ देखने को मिली कि लोग आश्चर्यचकित हो गए। दरअसल ओडिशा में स्थित पद्मावती नदी में 500 साल पुराना भगवान विष्णु का एक मंदिर नदी से निकलते देखा जा रहा है। ये मंदिर बहुत ही पुराना है। जानकारी के मुताबिक DN National Trust for Art and Cultural Heritage की पुरातत्वविदों की टीम ने इसकी खोज करते हुए बताया कि इस मंदिर की बनावट को देखने के बाद अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ये पंद्रहवीं या सोलहवीं सदी का होगा। मतलब ये 500 साल पुराना मंदिर है। इस मंदिर में गोपीनाथ भगवान विष्णु की प्रतिमा विराजमान थी, जिसे गांव के लोग अपने साथ ले गए थे। इसका एक पोस्ट Twitter पर शेयर किया गया है, जिसमें देखा जा सकता है कि मंदिर किस तरह का है। इस तस्वीर को देखकर आप भी थोड़ा हैरान रह जाएंगे। DN National Trust for Art and Cultural Heritage की टीम ने इसके बारे में आगे बताया कि उड़ीसा के नयागढ़ स्थित वेदेश्वर के पास महानदी की शाखा पद्मावती नदी के बीच मंदिर का मस्तक साफ दिखाई दे रहा है। ये मंदिर करीब 60 फीट ऊंचा है। इसको देखकर अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये काफी पुराना है। जानकारी मिली थी कि जिस जगह पर अब पद्मावती नदी है, वहां पर पहले गांव था और काफी मंदिर थे। नदी से जिस मंदिर का मस्तक दिखाई दे रहा है वो करीब 60 फीट ऊंचा है। ये जिस इलाके में पाया गया है उस जगह को सतपताना कहते हैं। यहाँ पर एक साथ सात गांव हुआ करते थे। आपको बता दें, करीब डेढ़ सौ साल पहले नदी का रुख बदला और तेज बाढ़ ने पूरे गांव को अपनी चपेट में ले लिया। वहीं सात के सात गांव नदी में समा गए और मंदिर भी पूरी तरह से पानी में डूब गया। दीपक कुमार ने बताया कि ये घटना 19वीं सदी के आसपास की होगी। पानी का बहाव देख गांव के लोगों ने मंदिर से भगवान विष्णु की मूर्ति निकाली और ऊंचे स्थान पर चले गए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.